नमस्कार मित्रान्नो, मी निखिल, आपन आज या विडियों मद्धे नुमरीकल मेथड्स या विश्या मधिल विवीद मेथड्स चे प्रोग्रामिंग बनोने सथी वापर्ने तिनारे MATLAB या सौप्ट्वेर बदल महिती गिनार आहोत। आपन आता MATLAB सौप्ट्वेर ची मेन स्क्रीन पहता होत। MATLAB सौप्ट्वेर बदल महिती मेनुना सथी सौप्ट्वेर चा हेल्प मेनुचा उप्योग करूया त्या सथी इथे एक प्रश्न चिन्न दिशता है जा वर मी आता क्लिक करता है मी क्लिक के लिए वर तुमाला इथे बरेज ओप्शन्स दिशतील त्या मधिल मी पहला ओप्शन स्लेक्ट करतो MATLAB आपन आता पहता साल MATLAB या पॉइंट मद्धे बरेज पॉइंट मेंशन के लिए गे लिया है त्या मधिल मी पहला पॉइंट स्लेक्ट करता है गेटिंग स्टार्टेड विद मैटलाब तो पॉइंट स्लेक्ट के लिए वर अपन पहता साल एक नवीन विंडो अपला समूरा लिया है त्या मधे MATLAB प्रोड़क्ट डिस्क्रीप्शन असा पॉइंट मेंशन करनाता लिला है जो MATLAB सॉइंट बद्धल महिती देतो त्या नंतर दुसरा पॉइंट है सिस्टिम रिक्वार्मेंट MATLAB सॉइंट्वेंट इंस्टॉल करना साथी कम्प्यूटर ची रिक्वार्मेंट आसते त्या कम्प्यूटर ची रिक्वार्मेंट काया सावी या बद्धल महिती दिन्यात अले लिया है आपना ता MATLAB सॉइंट्वेर बद्धल थोड़ी बेसिक इंफोर्मेशन करूँन क्यों तुम्ही थे बगू सकता टुटोरियल्स त्या खाली पॉइंट मेंशन के लिया है त्या मदिल मी पहला पॉइंट स्लेट करता है डेक्स्टॉब बेसिक या ठीका निया अपन सॉफ्ट्वेर चा स्क्रीन बद्धल जी पहली में स्क्रीन आये त्या बद्धल महिती मिलू शकता इते जासा लिल्या है वेन यू स्टाट मैटलैप देक्स्टॉब एपिर्स इन दे डिफॉल्ट लियाओट मंजे जावी तुम्ही मैटलैप सॉफ्ट्वेर चालू करता या पद्ध दीजी स्क्रीन तुम्चा समूर एते जी स्क्रीन हीया है आता आपन त्या स्क्रीन बद्धल महिती के हूँ इते लिल्या है देक्स्टॉप इंक्लूट्स थ्री पैनल्स फर्स्ट पैनल करन्ट फोल्डर अक्सेस यूर फाइल तर मी सॉफ्वेर कड़े जाता है पहिला पैनल आ हे करन्ट फोल्डर जाम बद्ध है तुम्ही थैयार के लिली फाइल उठे सेल के लिली के लिली आ है, यह तुम्ही फाइंड करूशकता दुसरा पैनल आहे, Command Window इतले लिलिया हे, Enter Command at the Command Line Indicated by Prompt Prompt मन्जे हे दो नैरोज में Software कड़े जाता है तर यहाँ, दुसरा पैनल जला Command Window आसे मनता इतले तुमें Command Entry डे हुँ शकता Software ला यहाँ, दो नैरोज ना Prompt आसे मनन्याता लिलिया है तिसरा पैनल आहे, Workspace लिल्या हे, Explore Data दाट यू Create और Import from Files तर हाँ हे तिसरा पैनल Software जा जाठी कानी, तुमें तयार के लिला डेटा आनी तया बद्दल ची वाल्यू तुमें जानून गी हुँ शकता आता अपन Software बद्दल पुर्ची माहिती गयो इतले लिल्या है As you work in MATLAB, जावें तुम्हीं MATLAB मते काम करता यू issue commands that creates variables and call functions तुम्हीं जावें ला Software ला command देता तुम्हीं ला एक variable आनी call function create के लिला दातो तैननी इते एक उधारन दिल्या है For example इते टाइब के लिला है A is equal to 1 आनी तैजा खाली तुम्हीं बहुँशकता MATLAB adds variable A to the workspace and the display to the result in the command window उज़े जावे तुम्ही A is equal to 1 आसे command window मते टाइब करता तैननी एक A नावाचा variable तैयार होतो जो तुम्हीं वर्क स्पेस मते बहुँशकता आनी त्या मते एक ही value store होते है आता आपन तैजा actual processing बहुँशकता तर ही आए command window आता मैं इथे type करतो A is equal to 1 आनी मैं प्रेस करता है enter आता तुम्हीं इथे बहुँशकता A हा एक नवीन variable तैयार जाला है आनी जा मदे एक ही value store जाली है त्यास बरोबर तुम्हीं वर्क स्पेस मते बहुँशकता वेरियेबल चो नाव आहे A आनी त्या वेरियेबल मदे एक ही value store करनात आले लिया है आता मैं परत help कड़े जातो आता इथे पुड़चा आजुनेक उधारन देना दालेला है create a few more variables इते परत b is equal to 2 मैं जे b बरोबर 2 परत b is equal to 2 जे कमांड विंडो मदे डिस्पले होते अपन परत तसज करो मैं ये त्याता टाइप करतो b is equal to 2 ता बहुँशकता एक नवीन वेरियेबल क्रियेट जाला है जे जो नावाही b आणि त्या मदे दोन ही value store जालेलेले त्यास बरोबरेन तुम्ही workspace मदे बहुशकता एक नवीन वेरियेबल भी त्यार जालेला है आणि त्या मदे दोन ही value store जालेलेले आए अत्ता परेंद अपन software मदे variable कसा input दायेच हे पन बगितले आता इथे पुरुच्च उधारन दिला है addition बेरजे ज इथे लिला है c is equal to a plus b आता इथे c हा एक नवीन वेरियेबल त्यार करना तलेला है जा मदे a plus b a हा पहला variable b हा दुसरा variable है दोगान ची बेरिज करना तलेलेले है मजे addition करना तलेलेले है दसा आपन अल्रेडी बगितला होता a मदे एक और b मदे दोन या दोन वाल्यू स्टोर करना तलेलेले है तो एक अधिक दोन आशे वाल्यू होते तीन तो तुमी इथे बगू शकता c is equal to 3 है उत्तरा है तर आपन software मदे बगू आता थे तर मी टाइप करतो c is equal to a plus b अनि मी एंटर करता है तो जसा में एंटर दाप तुमी बगू शकता आता ही थे c is equal to 3 आशे वाल्यू डिस्प्ले जाले लिया है आशे वाल्यू डिस्प्ले जाले लिया है अनि साइमल्टेनेसली वेरियेबल a एंट b पुड़े काही examples देने दा लिल्या है अपन ती बगू आता इते लिल्या है d is equal to cos a तर मी आता थे copy करतो तर मी आता थे copy करने साथी मला ctrl c ये दाबाव लागेल keyboard वरल अनि मी आता कमांड विंडो में आलेला है अनि मी टाइप करतो ctrl v तर मी आता इते बगू शकता d हा एक नविन वेरियेबल create करतो है आपन आणि त्या मदे cos a ची वाल्यू स्टोर करतो है a ची वाल्यू अपन डिफाइन के लिल्या है इते वर g आ है 1 त्या मदे इते नविन एक वाल्यू त्यार होईल g आ है cos a ची आणि ती store होईल save होईल d या नविन वेरियेबल मदे तर मी क्लिक करतो है enter जसा मी enter दावें तुमी बगू शकता d is equal to 0.5403 अशी वाल्यू त्यार जाले लिले जी वाल्यू आ है cos a simultaneously तुमी वर्कस्पेस मदे बगू शकता एक नविन वेरियेबल त्यार जाले ला है त्या मदे वाल्यू स्टोर जाले 0.5403 अथा अपन पूर्चा उधारन बगू अथा इते लिला गेला है when you do not specify an output variable जा वेला तुमी command window मदे कुनता ही वेरियेबल डिफाइन करत ना यहात त्या वेहला MATLAB त्याचा एक default variable consider करतो जाज़ा ना वाहे ans त्या तुमी थे बगू शकता sin a यह function आ है कि वाहाँ एक mathematical function आ है जा मदे आप लेला sin a मनजे sin 1 ची value identify कराई चाहे जाजा उत्तरा है 0.8415 परन्तु इथे कुटला सुद्धा variable define के लागे लेला ना ही जैसे इथे ववर d is equal to cos a आसा define करना ता लेला है परन्तु याठीका नी कुटलाच variable दे लेला ना ही जैसा मी पुढे जर बोलो e is equal to sin a तर त्याठीका नी e हा एक variable हुँ शकतो परन्तु इथे आसा कुटलाच variable नाही है त्या मुणे software नी स्वताच चा ans हा variable define करन त्या मदे value store के लेले अपन देज़ प्रात्यक्षिक भगवा आता तर मी copy करतो है sin a ctrl c software मदे मी जाता है हानी मी इथे ctrl v मनतो sin a आता तुमी भगा मी enter दापतो है तर उत्तरा है 0.8415 जी store जालेला है ans तर इथे तुमी भगुशकता एक नवीन variable त्यार जालेला है जो software चा default variable है जा मदे 0.8415 जी sin a चा उत्तरा है ते store जालेला है त्या मुणे या ठीकाने एक वोस्ट क्लियर कराई शीवाटते की जावेला तुमी कुटला सुधा variable define करत नसाल तर matlab स्वता चा एक variable जाज़ा नाव है ans यूज करतो ती value store करने साथी अता आपन शेवट चा पॉइंट मद्या है जो desktop basic चा अंडरा है इते वाग के लिला है if you end a statement with a semicolon तर जी कुटली कमांड आ है त्याचा आपन end शेवट जर या semi-colon sign निकेला तर matlab performs the computation matlab software तेजा काम करेल but suppress the display of output in the command window परन्तु तुमाला तेजा output command window मने दिसना रहना है तर यावाक्या जा आ रहता है तर इते type के लिला है e is equal to a हे जे sign आ है ते multiplication जे sign आ है so a multiply by b a गुनाकार b आणि इते आ है semi-colon आता अपन ते copy करू आणि paste करू software मदे तर मी थे control v दापतो तुमाला आदी महिते जाहे आपन अल्रेडी values defined केले ले आहे a ची वाल्यू आहे 1 आणि b ची वाल्यू आहे 2 जर मी आम यहा दोगांचा गुनाकार केला तर उत्तर है ते 2 आणि इता आता एक नवीन वेरियेबल डिफाइन केला गेला है e तर जे का यहा दोगांचा मल्टिप्लेकेशन होईल आणि ते उत्तर है e मदे स्टोर केला जाहेल परन्तु आपना आता इते एक नवीन साइन डिफाइन केला है जाचा नाव है सेमी कॉलन तर हे ते साइन आहे आता तुमी पहला मी साइन काडतो हो ओके आता मी दापतो एंटर तुमी बगुशकता इथे डिस्प्ले जाला है e is equal to 2 और साइमल्टेनेसली वर्क स्पेस मदे पन तुमी बगुशकता एक नवीन वे पिट करतो पन आता मी टाइप करतो पुढे सेमी कॉलन तर हाँ सेमी कॉलन तुमी बगुशकता ही थे ता मी थे एक नवीन वेरियेबल डिफाइन करतो f ओके तर मी आता एंटर करता है तर जासा मी एंटर करता है तर जासा मी एंटर करता है तर तुमी बगुशकता कमांड व अलेला है e is equal to 2 पनि थे f is equal to 2 असा अलेला ना ही परन्तु तुम्हीं वर्क्स्पेस मदे बहुँ शकता है कि नवीन वेरियेबल क्रियेट के लागेला है जा चना है f अनि त्या मदे दोन ही value store करने अलेले है तर अलेल सेमी कॉलन सा यूज हा कमांड विंडो मदे है तुम्हें आउट्पूट अले ते सरप्रेस करने साथी क्यों हां डिस्प्ले न करने साथी यूज किला जटो जावेला तुम्ही सेमी कोलन यूज कराल स्टेटमेंट जवटला त्यावेला तुम्हा उत्तर हे कमांड विंडू मदे दिसनर नाही परन्तु ती प्रोसेस जालिया सेल MATLAB software मदे आणि ती वाल्यू वर्क स्पेस मदे वेरियेबल चांडर स्टोर जालिया सेल अपना ता शेवट चा पॉइंट डिसकस करू इथेक वाके लिला हे जे मैं हाइलाइट करतो यू कैन रिकॉल प्रिवियस कमांड बाप्रेसिंग दे अप अन डाउन आरो कीज रहेते जे दोन साइनस है जा वेलाइ तुम्हाला जुन्या कमांड परत पाय जासतील परत टाइप करही जासतील parat यूज करही जासतील तर टाइप करने वीड़ अनद पिकमै तुमै अप एन एयरो या ौन बटन वा परोन तुम्ही जुने वाल्यूज के माँ जुने कमांड्स रिकॉल को शकता में आता अप आरू क्लिक करता है तो तुम्ही बगू शकता ही थे अपना जुने कमांड्स एंटर के ला होता तर मी आता select करतो b is equal to 2 और मी प्रेस करतो enter तर सा मी प्रेस करेंगे enter परत b is equal to 2 हे variable मी परत recall के लगे ले तर इथे तुमचा time वास्तो तर हम गड़े जर तुमाला जुना function जुनी command ज्यादी यूज के लिए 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 ती call कराई चासे तर परत तुमी अप या arrow चा अप या button चा यूज करों तुमी ती call कर सकता तर हे तरह शेवट चा point होता desktop basic या point मदला तर इथे आपला desktop basic या point समतो पुर्चा वीडियो मदे मी दुसर्या point बदल discussion करें जा point जनावा है matrices and arrays मित्रा नो जर तुमाला हा वीडियो आवडला असेल तर तुमी subscribe करों शकता माजा चाइनल ला माजा चाइनल जो नावा है दी निखिल कुम्भार हीचे, भीप्र क्पजयो ने काइनल करें, याओंगो याच वेडि़ यूल